इंसान ही नहीं जौनवर भी ठंड से परिशान है और बचाओं के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं सारोजनिक इस्थानों पर अलाव जुलने पर आसपास घूमने वाले जौनवर आकर आग के पास खड़े हो जाते हैं अलाव लोगों के साथ साथ जानवरों के लिए जीवन रक्षक साबित हो रहे हैं पारा गिर्ने से नियोनितम तापमान सामान से नीचे पहुच गया है इसकी वज़े से समय भीशन कडाके की ठंडवा गलन पूरे दिन पर करार रहती है धूपना निकलने से मारवे गतिविद्यों पर काफी असर पड़ा है पशुपक्षी भी बेहाल देखे गए बुद्वार को सुबह शाम कोरे की धुन्द तो कम रही लेकिन कडाके की सर्दी से जन जीवन बेहाल रहा चानवर भी सर्दी से बेहाल है और जहां पर भी अलाव जलता है वह उसी के आसपास खड़े हो जाते हैं जिससे उन्हीं भी सर्दी से राहत मल सकी बस स्टेशन प्रमुक्चोराहों पर वह लोगों द्वारा अपने घरों के सामनी अलाव जलानी पर आसपास घुमने वाले जानवर आगर आग के पास खड़े हो जाते हैं कडाकी की सर्दी में रात को मवेशी खुले आसमान से भाग कर किसी मंदिर दुकान मकान की दिवारूबा चच्चे के नीचे छुपते नजर आते हैं और अगर कहीं चुट्टा मवेश्यों को कहीं अलाव जलता दिखाई पड़ जाए तो घंटों उसे देखकर नजदीक खड़े रहते हैं इतनी ठंडी रातों में अंसान तो अपने घर में रजाई में दुबग जाता है लेकिन गली महलोवस सड़कों पर बेह सहारा घुमने वाले मवेश्यों का क्या हाल होता होगा क्या है